Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज मैं आप लोगों के साथ में यहाँ Karele ki bhujiya की recipe शेयर कर रही हूँ, जो बहुत ईजिली बन जाती है और खाने में बहुत ही अच्छी होती है। तो आप सबको पता है करेला कितना हेल्दी होता है। इसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने तीन करेले लिए हैं, ये बिल्कुल फ्रेश करेला है। और इसमें डालने के लिए मैंने यहाँ पे चार बड़े प्याज लिए हैं, हरी मिर्च है और लहसुन है। तो चलिए इसको कट कर लेते हैं। और मैंने देखिए कट कर लिया है, तो कुछ इस तरीके से कट किया है मैंने। और ये प्याज है। जब भी करेला बनाते हैं तो प्याज की मात्रा थोड़ी आप अगर ज़्यादा डालते हैं ना तो उसका कड़वापन थोड़ा सा कम हो जाता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल। और जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हमने जो प्याज लिए हैं डायरेक्ट इसके अंदर हम डाल देंगे सारे प्याज जो हमने काटे थे। और इसको चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है इसे, बस इतना भूनना है कि इसकी जो लेयर्स है ना प्याज की वो अलग हो जाएं। तो इसको बस ऐसे चलाते रहेंगे। आंच को हमें बहुत तेज़ नहीं रखना है, मीडियम आंच पे ही सारा काम करना है। ये देखिए आप चम्मच से ऐसे करेंगे ना तो ये सारी लेयर्स निकल जाती हैं, अलग हो जाती हैं। ये देखिए, और प्याज की सारी लेयर अलग हो गई है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच, बस थोड़ा सा कलर के लिए डालना है। और इसके बाद जो इसको अच्छे से फिर से चला देंगे हम। ये देखिए, और अब हम जो हमने करेले काट के रखे हैं वो इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। करेला जो है बहुत ही अच्छा लगता है, आप इसको रोटी के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और ये जो है कई लोग कड़वापन की वजह से इसको खाते नहीं हैं, कई लोग जो है इसका छिलका उतार के बनाते हैं, कई लोग इसमें नमक के पानी में डुबो के बनाते हैं। लेकिन आप ऐसे ही बनाइए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और कड़वापन भी नहीं आता है। बस थोड़ा सा आप इसको अच्छे से भून के बनाइए। और अब मैंने यहाँ पे डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक और इसको अच्छे से मिक्स करके और हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। तो इसे ढक के छोड़ देते हैं और पाँच मिनट के बाद इसको हम खोल लेंगे। ये देखिए, तो नमक हमारा अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो गया है। और अब हम इसको ढकेंगे नहीं, इसको बस हमें खोल के पकाना है। तो पहले अच्छे से चला लेते हैं और इसके बाद जो इसको पूरी कढ़ाई में इस तरह से हम फैला देंगे और आंच को हम बिल्कुल धीमा करके छोड़ देंगे और ये धीमी धीमी आंच पे पकेगा। जब ये धीमी धीमी आंच पे पकता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसका जो कड़वापन है ना वो कम हो जाता है। तो इसीलिए जो है आप एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखिएगा, आप लोगों को ये सब्ज़ी बहुत पसंद आने वाली है।
बहुत ही चाव से खाएंगे। आप चाहें तो इसके अंदर कच्चे आम वगैरह भी डाल सकते हैं, उससे भी थोड़ा अच्छा स्वाद आ जाता है, लेकिन मैंने नहीं डाला है। बस इसको इस तरीके से हम फैला देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। उसके बाद फिर से फैला देंगे। तो देखिए हमारी सब्ज़ी किस तरह से थी और किस तरह की हो गई है। बहुत ही अच्छी तरीके से ये भुनी है। ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ रहा है। तो ये सब्ज़ी लगभग हमारी मतलब भुन के तैयार हो गई है। थोड़ा सा इसको और पकाना है हमें, तो बस ऐसे हम इसको पूरी कढ़ाई में फैला देंगे और इसको जो है पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, जिससे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलेंगी और आप मेरी वीडियो पहले देख पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी सब्ज़ी जो है बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। कितने अच्छे से ये भुनी है। और ये जो सब्ज़ी है इसको आप एक दो टाइम तक रख के भी खा सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती है। तो बस हमारी सब्ज़ी जो रेडी हो गई है। मैं आपको यहाँ पे प्ले, प्लेट में नहीं, डोंगे में निकाल के दिखा रही हूँ। कितना बढ़िया इसका कलर और टेक्सचर आया है, आप देख लीजिए। और इसको रोटी पराठे के साथ एंजॉय कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching, bye bye.